पंचशील ध्वज, ये आलेख प्रसिद्ध बौद्ध विद्वान आचार्य Rajesh Chandra का है, जो हमने उनसे साभार प्राप्त किया है। नीला, पीला, लाल, सफेद और कासाय, इन पांच रंगों के क्षैतिज और ऊर्ध्व पट्टियों से निर्मित ध्वज को बौद्ध ध्वज कहते हैं, जो कि पंचशील ध्वज के रूप में अधिक लोकप्रिय है। इस ध्वज की भी अपनी एक कहानी है। थियोसोफिकल सोसाइटी के संस्थापक कर्नल हेनरी स्टेले ऑलकट और मैडम ब्लावत्स्की थे। हेनरी अमरीकी सेना से अवकाश प्राप्त कर्नल थे। थियोसोफिकल सोसाइटी किसी एक धर्म अथवा संप्रदाय की पोषक या प्रचारक संस्था नहीं थी, बल्कि सभी धर्मों व संप्रदायों के आध्यात्मिक मूल्यों के समन्वय की पोषक थी। इसलिए इस संस्था में बिना पूर्वाग्रह के सभी धार्मिक विचारधाराओं का अध्ययन, शोध व तदनुसार अनुपालन होता था। अध्ययन व अभ्यास करते करते कर्नल हेनरी बुद्ध के धम्म की ओर आकर्षित होने लगे और अंततः वर्ष 1880 में श्रीलंका में उन्होंने बुद्ध धम्म आत्मसात कर लिया और श्रीलंका में बुद्ध धम्म के उत्थान की गतिविधियों के सक्रिय अंग बन गए। वहां उन्होंने 400 के आसपास बौद्ध विद्यालय एवं महाविद्यालयों की स्थापना की, जिनमें से कुछ बहुत ही प्रसिद्ध हुए, जैसे आनंद, नालंदा, महिंद, धम्मराजा आदि। ये उनके द्वारा स्थापित विद्यालयों के नाम हैं। अपने शांतिमय लोकतांत्रिक आंदोलनों के जरिए श्रीलंका के बौद्धों को सन अठारह में एक बड़ी सफलता मिली। सफलता ये कि वह ब्रिटिश सरकार से वेसाक डे अर्थात बुद्ध पूर्णिमा के सार्वजनिक अवकाश की घोषणा करा सके, जो कि सन अठारह की बुद्ध पूर्णिमा से क्रियान्वित हुआ। इस सफलता के बाद श्रीलंका के बौद्धों ने कोलंबो कमेटी नाम से एक संस्था बनाई, जिसमें कर्नल हेनरी स्टेले ऑलकॉट भी एक सदस्य थे। इस कमेटी में एक प्रस्ताव आया कि बौद्धों का एक ध्वज होना चाहिए जो बौद्ध अस्मिता व गौरव का प्रतीक हो। कहा जाता है कि प्रस्ताव कर्नल हेनरी स्टिले ऑलकट की ओर से था, जिस पर पूरी कमेटी की सहमति थी। तय ये हुआ कि वह ध्वज आगामी बुद्ध पूर्णिमा 28 मई अठारह को फहराया जाएगा। इस प्रकार कोलंबो कमेटी द्वारा निर्मित वह ध्वज अस्तित्व में आया, जिसे आज पंचशील ध्वज कहते हैं। बुद्ध पूर्णिमा पर फहराए जाने से पूर्व 17 अप्रैल अठारह को कोलंबो कमेटी द्वारा यह ध्वज सार्वजनिक किया गया तथा सार्वजनिक अनुमोदन व सहमति प्राप्त की गई। यह पंचशील ध्वज श्रीलंका में कोटाहेना के दीपदुत्थरमैया बुद्ध विहार में सन अठारह की बुद्ध पूर्णिमा 28 मई को पहली बार पूज्य भिक्खु मिगेत्तुवंते गुणानंद थेर द्वारा विशाल बौद्ध समूह के समक्ष फहराया गया। कालांतर में कर्नल हेनरी स्टिले ऑलकट के परामर्श पर इस ध्वज का आकार राष्ट्र ध्वज के आकार का तय किया गया। इसमें कतिपय परिवर्तन किए गए और उसे अंतिम रूप दिया गया। इसे आगामी वर्ष 1886 की बुद्ध पूर्णिमा को फहराया गया। तब से आज की तारीख तक यही ध्वज यथावत है और पूरे विश्व के बौद्धों की अस्मिता का गौरव का प्रतीक है। इस ध्वज की वैश्विक स्वीकृति की भी एक कहानी है। इसका मुख्य श्रेय प्रोफेसर जी पी मलालसेकर को जाता है, जिनकी अध्यक्षता एवं पहल से कोलंबो में श्रीलंका की पहली वर्ल्ड बुद्धिस्ट फेलोशिप आयोजित हुई। 25 मई 1950 को दाढ़ा धातु बुद्ध विहार के सभागार में इस विहार में भगवान बुद्ध के पावन दंत धातु स्थापित है। पूज्य भदंत गलगेदर प्रज्ञानंद का कहना है, प्रोफेसर जीपी मलालसेकर मूलतः श्रीलंका के थे। वह सिंहली, पाली, संस्कृत, अंग्रेजी, लैटिन, ग्रीक, फ्रांसीसी भाषाओं के प्रकांड विद्वान थे। वर्ल्ड बुद्धिस्ट फेलोशिप के वह संस्थापक अध्यक्ष थे। वह बोधिसत्व बाबा साहेब से अत्यधिक प्रभावित थे। उन्होंने बाबा साहेब को बुद्ध पूर्णिमा 25 मई 1950 को आयोजित होने वाले वर्ल्ड बुद्धिस्ट फेलोशिप में कोलंबो आमंत्रित किया। प्रोफेसर डॉक्टर गुणपाल पियासेन यानी कि जीपी मलालसेकर बुद्धिस्ट इंसाइक्लोपीडिया के प्रधान संपादक थे। अलावा इसके पाली सिंहली अंग्रेजी शब्दकोश तथा गुणपाल सिंहली अंग्रेजी शब्दकोश उनके कालजयी ग्रंथ है। ये प्रोफेसर डॉक्टर जीपी मलालसेकर को श्रेय है कि 25 मई 1950 को वर्ल्ड बुद्धिस्ट फेलोशिप में वैश्विक बौद्ध संघ के सम्मुख, जिसमें बाबा साहेब भी उपस्थित थे, जापान के जैन विद्वान डॉक्टर डी टी सुजुकी भी उपस्थित थे। उन्होंने उस बौद्ध ध्वज को समस्त बौद्ध जगत के द्वारा स्वीकृत करने का प्रस्ताव रखा, जो कि साधुवाद के साथ अनुमोदित हो गया। कह सकता हूं कि भारत के राष्ट्रीय ध्वज में धम्म चक्र समावेशित कर उसे बौद्ध स्वरूप देने का श्रेय बाबा साहेब को है और धम्म ध्वजा को वैश्विक मान्यता दिए जाने की घटना में भी उनकी उपस्थिति है। आधिकारिक रूप से इस ध्वज को अंतर्राष्ट्रीय बौद्ध ध्वज की मान्यता सन उन्नीस सौ बावन में वर्ल्ड बुद्धिस्ट कांग्रेस में मिली। प्रकटतः इस धम्म ध्वज में पांच रंग की खड़ी पट्टियां होती है, इस कारण लोग इसे पंचशील ध्वज कहते हैं, जबकि वास्तव में इसमें पांच पट्टियां नहीं वरना छह पट्टियां होती है। छठी खड़ी पट्टी में पांचों रंगों का संयुक्त रूप होता है। तथापि इस ध्वज को पंचशील ध्वज कहकर संबोधित करना इस बात की ओर भी संकेत करता है कि बौद्ध पंचशीलों को कितना महत्व देते हैं। यदि रंगों की संख्या की भाषा में कहा जाए तो इसे पंचशील न कहकर षडायतन ध्वज कहना अधिक उपयुक्त होगा। लेकिन धम्म ध्वजा के रूप में इसकी वैश्विक मान्यता तथा स्वीकार्यता है। पंचशील या षडायतन बोलचाल में प्रयोग किए जा सकते हैं, मगर धम्म ध्वजा या Buddhist Flag इसकी सार्वभौमिक संज्ञा है। धम्म ध्वजा के छह रंगों का भी विशेष अर्थ है। बौद्ध ग्रंथों में ऐसा उल्लेख मिलता है कि भगवान बुद्ध के शरीर से छह रंगों का आभामंडल प्रस्फुटित होता रहता था। नीला, पीला, लाल, धवल, कासाय और छह रंगों का मिश्रित रूप जिसे प्रभास्वर कहते हैं। यह छह रंग बुद्धत्व व धम्म की परिपूर्णता के प्रतीक है। बौद्धों के स्मरण रखने के लिए अनुस्मारक अर्थात रिमाइंडर जैसे है। इस ध्वज के छह रंगों का प्रतीकार्थ निम्नवत व्याख्यायित है। नीला, कहा जाता है कि नीले रंग का आभा मंडल भगवान बुद्ध के सिर के चारों ओर रहता था, जो कि प्राणी मात्र के प्रति उनकी अखंडित करुणा का प्रतीक है। इस प्रकार नीला रंग मैत्री, करुणा व शांति का प्रतीक है। आसमान और सागर के नीले रंग की तरह व्यापकता का संदेश देता है। पीला, पीले रंग की आभा भगवान बुद्ध के निकटतम रहती थी। पीला रंग रूप अरूप की अनुपस्थिति, शून्यता और मध्यम मार्ग का प्रतीक है। मध्यम मार्ग अर्थात अतियों से परे बीच का रास्ता। लाल, लाल रंग बुद्ध त्वचा की आभा है। ये रंग धम्माभ्यास की जीवंतता व मंगलमयता का प्रतीक है। ये प्रज्ञा, सौभाग्य, गरिमा, सद्गुण व उपलब्धि का भी संकेत है। धवल या सफेद बुद्ध के दांतों, नाखूनों व अस्थि धातुओं से धवल आभा प्रस्फुटित होती रहती थी। यह रंग शुद्धता व पावनता का प्रतीक है और बुद्ध की शिक्षाओं की अकालिकता का भी। अकालिकता अर्थात बुद्ध की देशनाएं समय के साथ पुरानी नहीं पड़ती, वरन नित्य नवीन बनी रहती है। वे जितनी सच कल थी उतनी आज भी है और आगे भी रहेगी। कासा या केसरिया, बुद्ध की हथेलियों, एड़ियों, होठों पर केसरिया आभा दमकती रहती थी। यह रंग बुद्ध की अकंप प्रज्ञा का प्रतीक है। यह वीर्य अर्थात उत्साह व गरिमा का संकेत भी करता है। पांचों रंग प्रभास्वर, पांचों रंगों की मिश्रित आभा अर्थात प्रभास्वर बुद्ध की देशनाओं की विभेदता, क्षमता का प्रतीक है। यह मिश्रित आभा दर्शाती है कि बुद्ध की शिक्षाएँ जाति, संप्रदाय, नस्ल, राष्ट्रीयता, विभाजन, विभेद से परे न केवल मानव मात्र के लिए है, वरन प्राणी मात्र के लिए है। इस प्रकार यह ध्वजा मानवीय मूल्यों व गरिमा का एक सार्वभौमिक प्रतीक है। यह ध्वज किसी एक राष्ट्र का नहीं, वरन सकल विश्व का है। यद्यपि इसे बौद्ध ध्वजा की अंतर्राष्ट्रीय मान्यता है, तथापि यह संपूर्ण मानवता का ध्वज है। ये आलेख प्रसिद्ध बौद्ध विद्वान आचार्य Rajesh Chandra का है। हमने ये आलेख उनकी फेसबुक वॉल से साभार प्राप्त किया है।